Hello everyone, मैं हूँ किरिंशापुरी और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading तो अगर आप जानना चाहते हैं कि August मन्त में आपकी Love Life में क्या हो रहा है क्या आपके पार्टनर की energies होंगी, क्या आप महसूस करेंगे कौन सी छोटी छोटी सी बाते हैं जिनका खयाल रखके आप August मन्त की energies को बदल सकते हैं, अपनी Love Life को बहतर कर सकते हैं तो ये reading आपके लिए है और इस reading को आप किसी भी sign के हिसाप से देख सकते हैं फिर चाहें वो आपका लगन हो, नाम के हिसाप से राशी हो, आपका Moon sign हो या फिर आपका Sun sign हो इन फाक जिस sign के साथ आप सबसे ज़्यादा resonate करते हैं, आपको लगता है कि ये sign आपका है आप उस sign के हिसाप से इस reading को देखें तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading ये तो आप लगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है में पास यहाँ पे तीन set of cards है फर्स set of cards में हम आपकी energies देखेंगे सेकिंड set of cards में आपके partner की energies देखेंगे और थर्ड set of cards में हम देखेंगे कि finally August मन्त में क्या हो रहा है तो आप से शुरू करते हैं और आपके लिए आप इस सबसे पहले cards में दिख रहे हैं seven of pentacles, reverse and need a break और ये cards कहते हैं कि कुछ time से यहां August मन्त में आप थोड़ा सा partner से relationship से break लेना चाहा रहे हैं अब दिखें मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहे हूं कि आप break up कर रहे हैं या फिर आप इस relationship को end कर रहे हैं बट ये इस थोड़ा pause लेते हुए दिख रहे हैं हो सकता है कि उतने action initiatives आप अपनी तरफ से नहीं ले रहे हैं नहीं लेना चाहा रहे हैं चीजों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं इन फाक्ट दिखिए August starting में आप थोड़ा सा pause लेना चाह रहे हैं चीजों को अच्छे से समझने के लिए कि भई आपको क्या करना चाहिए इस relationship में आगे बढ़ना चाहिए या फिर इस relationship को let go कर देना चाहिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि relationship में जिस तरीके से चीजें बढ़ रही हैं इसी तरीके से बढ़ते रहने देना चाहिए या फिर थोड़े से changes लाने चाहिए अब देखिए ये general reading है तो थोड़ा थोड़ा सब के लिए differ करेगा लेकिन august starting में आप एक pause लेते हुए दिख रहे हैं और कहीं end august तक एक break आप लेना चाह रहे हैं अब फिर से मैं कहूंगे मैं ये नहीं कह रहे हूँ कि आप break up कर रहे हैं एका दुका के लिए ये भी हो सकता है but you know एक break in the sense कि थोड़ा सा pause लेना चाह रहे हैं और in between अगर हम देखें august मन्त के तो कहीं two of swords reverse का card कहता है कि पीछे हो सकता है बहुत सारी पातें आपने अपने partner की देख के अंदेखा करी सुन के अंसुनी करी और आपको कहीं लग रहे है कि बस बहुत हो गया अब इतना नहीं आप चीजों को ignore कर सकते हैं अब इतना नहीं आप चीजों को avoid कर सकते हैं हो सकता है कुछ action initiatives आपकी तरफ से लेने की ज़रत थी आपने वो action initiatives नहीं लिये हो सकता है कुछ decision choices लेने की ज़रत थी अब देखिए ये भी सब के लिए डिफर करेगा अगर हम ब्रॉडर लवी के लिए देखें तो हो सकता है कि आपने अपने लिए stand नहीं लिया आपने अपनी बात उस तरीके से नहीं रखी या कोई भी decision choice हो सकती है कोई भी action initiative हो सकता है जो आप लेना चाहते थे नहीं लिया और कहीं mid august में इसी energy से खुद को बाहर निकालना चाह रहे है आपको लग रहा है कि again बस हो गया अब भी तो आपको you know चीजों को upfront होके deal करना पड़ेगा अब आप और जादा इन चीजों को नहीं avoid कर सकते और पीछे हो सकता है कि आपने बहुत compromises किये बहुत adjustments करी और आपको कहीं august end में ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया अब और adjustments और compromises नहीं कर सकते अब दिखे मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कुछ changes major आप अपनी energies में यहां फिर अपनी तरफ से लाना चाहा रहे है लेकिन इसी से ही related एक सोच आपके मन में चलती हुई दिख रही है अब दिखे फिर से इसके लिए सब Taurus के लिए different reasons रहेंगे कुछ के लिए आपके partner के energies हो सकती है कुछ के लिए past experiences हो सकते है और भी बहुत सारे reason मैंने आपको भी बताए तो उन में से भी कोई reason हो सकता है और deeper level के लिए hiding from you running into के cards कहते हैं कि शायद आप अपने partner को मन ही मन avoid करना चाहा रहे हैं या फिर आप कोई चीज अपने partner से चुपा रहे हैं या खुद ही उन से चुप रहे हैं आपको ऐसे लग रहा है कि अचानक से उन से मुलाकात ना हो जाए अचानक से उन से कहीं टकराव ना हो जाए और इस चीज को आप avoid करना चाहा रहे हैं तो ये थी आपकी energies अब देखते हैं कि आपके partner के लिए तो देखें आपके partner के लिए आपे सबसे बहला card है judgment और ये card कहता है कि आपके partner किसी चीज को end करके एक नई beginning इस relationship में लाना चाहा रहे हैं अब देखें ये general reading है तो ये ending beginning जो आपके partner चाहा रहे हैं ये सब Taurus के लिए differ करेगी कुछ के लिए simply हो सकता है कि कुछ issues, मसले आप दोनों के बीच में रह रहे थे या रहे रहे हैं उनको end करके आपके साथ नई सिरे से एक beginning करना चाहा रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है relationship को end करना चाहा रहे हैं आप देखें मैं ये नहीं कह रही कि हो ऐसा कर रहे हैं लेकिन एक सोच उनके मन में चल सकती है और ये भी कुछ torus के लिए, कुछ के लिए simply जैसे मैंने आपको बताया कि जो चीज़े ठीक नहीं चल रहे हैं उनको end करके नए सिरे से आपके साथ एक beginning करना चाहा रहे हैं जो भी surface level के energies हो कही deeper level के लिए acting cold का card कहता है या तो उनका बहुत एक cold attitude है या फिर आपकी तरफ से एक बहुत cold सा attitude वो महसूस कर रहे हैं और हमने देखा भी कि आप बहुत ज़्यादा action initiatives नहीं ले रहे हैं torus इसलिए या फिर otherwise भी two of wands reverse का card कहता है वो चीजों को next level पर लेकर तो जाना चाहा रहे हैं लेकिन उनको उतना confidence नहीं आ रहा है अब यहाँ पर हो सकता है torus की उनको अपने उपर नहीं आ रहा है आपके उपर नहीं आ रहा है इस relationship के उपर उतना confidence नहीं आ रहा है और यहाँ पर multi-facet का card कहता है कि कभी वो कुछ कहते हैं, कभी वो कुछ कहते हैं और आप शहद हो सकता है, समझ भी ना पाएं कि भई आखिर उनके मन में क्या चल रहा है यहाँ पर tracking location का card कहता है कि जो भी उनका behavior हो कहीं आप पर पूरी नजर रखे हुई है आपको पूरी तरीके से वो stock कर रहे हैं आप कहां जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं हर चीज का पता उन्हें है और हर चीज का पता करने की उनकी कोशिश भी रह रही है और कहीं देखे, Night of Wands Rivers का card कहता है कि end August में कहीं वो, you know कुछ changes इस relationship में लाना चाहा रहे हैं अब यहां पर simply कुछ Taurus के partner के लिए हो सकता है कि move on करना चाहा रहे हैं, नहीं move on कर पा रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि travel करना चाहा रहे हैं उनके travel plans delay हो रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है इस relationship में positive changes लाना चाहा रहे हैं नहीं ला पा रहे हैं तो देखिए जो भी movement, जो भी changes, वो चाह रहे हैं, कर नहीं पा रहे हैं। और अब देखते हैं Taurus की August मन्त में क्या हो रहा है। तो देखिए August starting के लिए आपे सबसे बहले cards हैं, Five of Cups, Reverse and Advise। और ये cards कहते हैं, कि पीछे कुछ issues, मसले आप दोनों के बीश में रह रह रहे थे। इनफाक्ट देखिए Five of Cups, Reverse का card बहुत ही clearly कहता है, कोई mistake हो सकता है आप से हुई हो या फिर आपके partner से हुई हो और कहीं August starting में, आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है, कि भाई, जो भी mistake हुई, अब उसको, मतलब उसके उतनी attention नहीं देते हैं, आप चीजे कैसे बहतर हो सकती हैं, उसके focus करते हैं, गलती हो गई, हो गई, कोई बात नहीं, इसको let go करो, और फिर स मैं कहूंगी चीजों को कैसे बहतर करें, उस पे focus करना चाहा रहे हैं, जो भी इस relationship में positive है, उस पे focus करना चाहा रहे हैं, और या तो एक दूसरे को आप दोनों सलहा दे रहे हैं, एक दूसरे से सलहा ले रहे हैं, एक दूसरे के साथ इसी चीज को discuss कर रहे हैं, या फिर कोई और इनसान भी हो सकता है, जिसके साथ आप दोनों या आप दोनों मी से कोई एक अड़वाइस ले रहे हैं, और कुछ के लिए प्रोफेशनल गाइड़ेंस भी हो सकती है, कुछ के लिए आपके कोई बहुत क्लोज वन है, या क्लोज वन नहीं भी है, कोई इंसान है जिन पर आप बहुत ट्रस्ट करते हैं आपके पार्टनर की लाइफ में कोई इंसान है जिन पर वो बहुत ट्रस्ट करते हैं वो सला ले रहे हैं आप सला ले रहे हैं और यहापे together again both still in love के cards कहते हैं कि deeper level के लिए आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बह प्रस्ट मंत की energies भी confirm कर रही है और ये दोनों cards कहते हैं फिर से मैं कहूँगी कि जो भी आप दोनों के बीच में चल रहा हो आप दोनों एक दूसरे के साथ वापिस आना चाहा रहे हैं both still in love का कार्ट कहता है कि आप दोनों की ही मन में एक दूसरे के लिए एक जैसा ही प्यार है लेकिन दिखिए surface level के लिए चीजें उस तरीके से आगे नहीं बढ़ रहे हैं जिस तरीके से आप दोनों चाहते हुए दिख रहे हैं यहाँ पर six of souls rivers का कार्ट कहता है कि mid august में एक stuck energies हो सकती है आप दोनों में से किसी एक की कोशिश थोड़ा सा आगे बढ़ने की हो सकती है अब अकेले भी या फिर you know साथ में भी लेकिन कहीं you know उस तरीके से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और दीखे आपके partner की तरफ से तो हमने देखा कि वो initiative लेना चाहरे है लेकिन उनको उतना confidence नहीं आ रहा क्योंकि आप बहुत जादा stuck में हिसूस कर रहे हैं या फिर आपकी बहुत ही passive energies है अगर आप चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं तो अपनी energies में थोड़ा सा बदलाव लाएं और अगर नहीं चाहते हैं तो फिर तुदी कि आपकी मर्जी है और यहां पर chariot reverse का भी card इसी चीज़ को confirm करता है कि वो confidence नहीं आ रहा है आप दोनों में से कोई एक थोड़े से rough हो रहे हैं थोड़े से rash हो रहे हैं अपने behavior में आगे बढ़ना चाह रहे हैं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं वो कुछ के लिए हो सकता है आप दोनों एक साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है कि अकेले आगे बढ़ना चाह रहे हैं और यहाँ पर देखिए ट्रावल प्लांस भी डिले हो रहे हैं या पर लॉंग डिस्टन्स की वज़े से भी कुछ इशूज हो सकते हैं जिनका स्पेसिफिकली लॉंग डिस्टन्स का रेलेशन्शिप है तो यह था टॉरस आप लुगों के लिए और अगर यह रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है आपको आपके सवालों का जवाब मिला है तो इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें